नमस्कार दोस्तों, स्वागत है CompAcademy में फिर से एक बार आप सभी का। एक बार सारे लोग जुड़ जाएं और सारे लोग जुड़ जाओ, क्लास स्टार्ट कर रहे हैं और आपको पता है कि बहुत ही शानदार सेशन होने वाला है। और जिन लोगों ने अभी तक CompAcademy का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सारे लोग कर लें और टेलीग्राम ज्वाइन कर लें CompAcademy का, जिन्होंने नहीं किया है एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें। और जिनको कोई समस्या है, कोई प्रॉब्लम आए तो इस नंबर पर प्रॉब्लम के लिए आप कॉल कर सकते हैं, जिससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो अब स्टार्ट करते हैं अपन क्लास को। सारे लोग एक बार जुड़ जाओ, सारे लोग एक बार जुड़ जाओ, क्लास स्टार्ट करते हैं। देखो आज सारे लोगों को आंसर देना है भाई, बहुत ही शानदार चीजें हैं आज। आज यानी पिछले जो सेशनों में क्वेश्चन कराए उनसे भी बेस्ट क्वेश्चन आने वाले हैं आज, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन मैं लेकर आ रहा हूं, बाकी चीजें अपन बात करते रहेंगे, लेकिन अपना जो मूल काम है, जो मुख्य उद्देश्य है, वो अपना काम है भाई अपने सेशन को जारी रखना, अपने क्वेश्चनों को सॉल्व करना। देखो सबसे पहला क्वेश्चन मैं आपके सामने स्टार्ट कर रहा हूं भाई। पहला क्वेश्चन देखेंगे सारे लोग। पहले अपन क्या करेंगे, पहले रीड करेंगे पूरे क्वेश्चन को, पहले रीड करेंगे और रीड करने के बाद अपन आंसर देंगे इसमें, ठीक है। देखो ध्यान दो, इसमें क्वेश्चन आ रहा है उदयपुर के जिला, जिला को किस इनोवेशन के लिए सजी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। कि उदयपुर का जिला है, इसे इनोवेशन के लिए सजी पुरस्कार, यानी सजी पुरस्कार मैं कह सकता हूं कि एक ऐसा पुरस्कार है, सजी पुरस्कार एक ऐसा पुरस्कार है जो आदिवासी एरिया में, जो आदिवासी एरिया में अनाथ और असहाय जो लोग हैं उनके लिए योजनाओं, उनके लिए योजनाओं का लाभ बताना, उन्हें बताना कि भाई आपके लिए योजनाएं चल रही हैं, आप आदिवासी क्षेत्रीय क्षेत्र से हो, ग्रामीण परिवेश से हो, तो दक्षिण राजस्थान में उन अनाथ और असहाय और आदिवासी क्षेत्र के लोगों के लिए जो कल्याणकारी योजनाएं चलाई गई गवर्नमेंट द्वारा, उन योजनाओं के लिए सजी पुरस्कार के लिए वह एक मिशन चला रखा है। और वो मिशन चला रखा है आ, मिशन कोटडा। कौन सा मिशन है? मिशन कोटडा चला रखा है। और इस मिशन कोटडा के तहत मैं कह सकता हूं कि उदयपुर में, उदयपुर में भाई उदयपुर की कलेक्टर है, उदयपुर की कलेक्टर है जिसको मैं नाम दूं भाई ताराचंद मीणा। ध्यान रखना, कलेक्टर का नाम है ताराचंद मीणा। और इस ताराचंद मीणा को मैं कह सकता हूं कि इस ताराचंद मीणा को इस कोटडा मिशन के लिए आदिवासी इलाके में वहां के लोगों को, अनाथ और असहाय लोगों को मैं कह सकता हूं योजनाओं का लाभ देने के लिए कोटडा मिशन के तहत इस महिला को इतना अच्छा काम करने पर सजीव पुरस्कार से आ, नवाजा गया है जो उदयपुर में। तो कोटडा दो, दो टाइप के क्वेश्चन है। आ, कोटडा मिशन का संबंध कैसे है? उदयपुर से। तो दोनों चीज ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कोटडा मिशन उदयपुर से रिलेटेड है, ये आप चीज ध्यान रखोगे, बहुत ही शानदार चीज है। नेक्स्ट देखो।
कम टाइम में अपने को बहुत सारे क्वेश्चन सोल्व कर रहे हैं, ये आपको माइंड में बात रखनी है। कैसे करेंगे देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन विभाग द्वारा, वन विभाग द्वारा पक्षी दर्शन, वन विभाग द्वारा पक्षी दर्शन किस नदी पर स्थित है? किस नदी पर स्थित है? तो जो बांडी नदी है भाई, ये बांडी नदी बहती है अजमेर। बांडी नदी का संबंध कौन से जिले से है? अजमेर से। आप ध्यान जानते हो, राजस्थान का हृदय कहते हैं, राजस्थान का दिल कहते हैं इसको, अजमेर को। अजमेर में बहती है बांडी नदी। तो पक्षी दर्शन कार्यक्रम बांडी नदी पर अजमेर में चलाया जा रहा है, चंबल नदी पर कोटा में चलाया जा रहा है, कालीसिंध नदी पर झालावाड़ में चलाया जा रहा है, बनास नदी पर राजसमंद में चलाया जा रहा है। पक्षी दर्शन क्या है? पक्षियों के दर्शन करवाने के लिए, यानी जो लोग पक्षियों को देखना चाहते हैं उनके लिए विशेष व्यवस्था, एक क्षेत्र विकसित किया गया है, उस क्षेत्र के तहत आपको पक्षियों के दर्शन कराए जाएंगे। तो ऐसी योजना वन विभाग ने राजस्थान में कहां चलाई है? तो वन विभाग में ये जो योजना है वो राजस्थान में चलाई गई है बांडी नदी पर, अजमेर में, बांडी नदी अजमेर में। नेक्स्ट चले तो अब ध्यान रहेगा, पक्षी दर्शन कार्यक्रम बांडी नदी अजमेर पर। नेक्स्ट देखो, राजस्थान का दिल कहते हैं भाई अजमेर को, आपको ध्यान हो तो ठीक है। नेक्स्ट देखो, अगला क्वेश्चन आ रहा है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। अगला क्या है? किस जिला प्रशासन द्वारा, किस जिला प्रशासन द्वारा निजी विद्यालयों में चुप्पी तोड़ो, चुप्पी तोड़ो खुलकर बोलो अभियान, चुप्पी तोड़ो खुलकर बोलो अभियान क्या है? तो यहां क्या किया गया है? चुप्पी तोड़ो खुलकर बोलो, यहां जो बालिकाएं हैं, जो महिलाएं हैं, उनको खुलकर बोलने के लिए अभियान चलाया गया है कि अगर कोई समस्या है, जो बालिकाएं हैं उनके लिए बोला गया कि आपको चुप्पी तोड़कर खुलकर बोलना है। अगर निजी विद्यालय में, देखो ये निजी विद्यालय दिया गया आपको, यानी जो निजी क्षेत्र के जो प्राइवेट स्कूल हैं उनमें बालिकाओं को अगर कोई समस्या है तो उन्हें खुलकर बोलना है, उनका पूरा का पूरे व्यवस्थाएं की जाएंगी, उनकी सुनवाई की जाएगी। और इस अभियान को निजी विद्यालयों में चुप्पी तोड़ो खुलकर बोलो अभियान कहा गया है। तो निजी विद्यालय में बालिकाओं के खुलकर बोलने पर यह कहां चला गया? बूंदी में, डूंगरपुर में, जैसलमेर में, अजमेर में। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, चुप्पी तोड़ो खुलकर बोलो। तो ये कहां का है भाई? अजमेर का। कहां का है? अजमेर का। किनके लिए चलाया गया है? बालिकाओं के लिए। बालिकाओं के लिए। अगर किसी बालिका को कोई समस्या है, कोई प्रॉब्लम है, तो बालिकाओं द्वारा या बालिकाओं के लिए सरकार द्वारा चलाया गया है बालिकाओं के लिए, ठीक है। ध्यान रखेंगे निजी स्कूलों में, निजी स्कूल, प्राइवेट स्कूल्स कह सकते हैं अपन। नेक्स्ट देखो, बहुत ही शानदार क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखो, मैंने क्वेश्चन दिया आपको, क्वेश्चन स्क्रीन पर दिख रहा होगा, केंद्रीय रक्षा मंत्रालय द्वारा, केंद्रीय रक्षा मंत्रालय द्वारा किस संस्थान को, किस संस्थान को खारे पानी को प्रयांश, खारे पानी को प्रयांश यानी फ्लोराइड से मुक्त करना, प्रयांश में बदलने के लिए टेक्नो कॉमर्शियल प्रोजेक्ट, यानी खारे पानी को ये अपन कह सकते हैं प्रयांश में, यानी शुद्ध जल में, यानी ऐसे जल में जो अपन कह सकते हैं फ्लोराइड से मुक्त हो, या अपन कह सकते हैं उसके अच्छे जल में विकसित करने के लिए एक टेक्निकल आ, ये कह सकते हैं एजेंसी है, उसको दिया गया कॉमर्शियल प्रोजेक्ट। प्रोजेक्ट के रूप में किसे सौंपा गया? आपको दिख रहे हैं, आपको दिख रहे हैं भाई, कुछ नाम दिख रहे हैं। आईआईटी जोधपुर को दिया गया है, एम्स जोधपुर को दिया गया है, एमएनआईटी जो जयपुर को दिया गया है, डीआरडीओ, डीआरडीओ, डीआरडीओ ये क्या है? डीआरडीओ रक्षा अनुसंधान संस्थान है और ये तीनों सेनाओं के लिए हथियार उपलब्ध करवाता है, प्रोडक्ट करता है हथियारों का, ठीक है। तो मैंने आपको बताया खारे जल के लिए प्रयांश जल में टेक्निकल एक एजेंसी है, उसने नाम दिया। तो कौन सी एजेंसी है? तो यहां आप आंसर दोगे आईआईटी जोधपुर, आईआईटी जोधपुर। तो आईआईटी जोधपुर को संस्थान इस प्रोजेक्ट का, कमर्शियल प्रोजेक्ट का काम दिया गया। देखो नेक्स्ट, सारे लोग देखो एक बार, सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, बिल्कुल दिनेश सैनी, सारे लोग आ रहे हैं भाई, धीरे धीरे आ रहे हैं, सारे लोग आ जाओ, बड़ा ही शानदार सेशन चल रहा है, अपन कम टाइम में चीजों को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। देखो नेक्स्ट, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिख रहा है? राजीव का। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? राजीव का सरस, राजीव का सरस राष्ट्रीय। ये आप इस शब्द को पकड़ लो, आपको एक क्वेश्चन में से एक शब्द पकड़ना है, इस शब्द को पकड़ लो शिल्प। देखो शब्द को पकड़ लो शिल्प मेला, यानी राजीव का सरस राष्ट्रीय शिल्प मेला। शिल्प जानते हो? शिल्प जानते हो? शिल्प यानी अपन कह सकते हैं जो छोटे उद्योग धंधे होते हैं, कारीगरी होती है, या अपन कह सकते हैं कोई चीज आप निर्माण करते हो, छोटी चीजें, शिल्प कला हो गई, कला यानी कि आप कोई चीज निर्माण करते हो, मूर्ति कला हो गई और छोटे मोटे काम हो गए जो आप करते हो उन चीजों को, यानी कोई चीज निर्माण करते हो आप, स्वतः निर्मित करते हो, वो शिल्प कला हो गई। तो आसपास के सारे लोगों को इस शिल्प मेले में आमंत्रित किया गया, इस शिल्प मेले में आमंत्रित किया गया। जो भी छोटे मोटे कारीगर हैं वो इस राष्ट्रीय शिल्प मेले में भाग लेंगे और अपना प्रदर्शन दिखाएंगे कि आप पर क्या बेस्ट है, आप पर क्या बेस्ट है। तो यहां मैंने आपको बताया राष्ट्रीय शिल्प मेला बाड़मेर में है, जैसलमेर में है, अजमेर में है, उदयपुर। चारों ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, चारों ऑप्शन आपको दिख रहे हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं बिल्कुल वेरी गुड, कुछ लोगों ने बहुत ही शानदार आंसर दिया है। राष्ट्रीय शिल्प मेला 2023 ये कहां आयोजित होगा? उदयपुर में। कहां आयोजन होगा भाई? उदयपुर में। तो ध्यान रखना राष्ट्रीय शिल्प मेला 2023 कहां की योजना है? उदयपुर की, ठीक है, ध्यान रखेंगे। उदयपुर में मैंने कलेक्टर बताई ताराचंद मीणा, इसे सजीव पुरस्कार कोटड़ा मिशन के लिए दिया गया। ये अभी क्वेश्चन आया था कोटड़ा मिशन के लिए। तो उदयपुर में एक मिशन और बताया था अभी पिछले क्वेश्चन में, कोटड़ा मिशन, ध्यान रखेंगे कोटड़ा मिशन। आपसे पूछा जाए कोटड़ा मिशन कहां चल रहा है? उदयपुर में। उदयपुर में चल रहा है, आदिवासी इलाके में असहाय लोगों की योजनाओं की अवगत कराने के लिए, ठीक है, कोटड़ा मिशन। नेक्स्ट देखो।
नेक्स्ट देखो, अगला क्वेश्चन आता है, विधानसभा अध्यक्ष ने, विधानसभा अध्यक्ष ने 2023-24 के लिए जनलेखा समिति, जनलेखा समिति का सभापति किसे नियुक्त किया? देखो बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। क्या है शानदार क्वेश्चन? देखो मैंने आपको यहां लिख दिया भाई, ये आपको पढ़ना है विधानसभा अध्यक्ष। आपको पता हो तो विधानसभा अध्यक्ष कौन है अपने? सीपी जोशी। कौन है भाई? सीपी जोशी। करंट का आपको ध्यान रखना है, ये मंत्रिमंडल आपको राजस्थान का याद रखना है, सीपी जोशी, सीपी जोशी, ठीक है। तो सीपी जोशी विधानसभा अध्यक्ष है, ये आपको माइंड में बात सेव करनी है। ने 2023-24 के लिए आप जानते हो विधानसभा का कार्यकाल खत्म हो रहा है, दिसंबर में फिर से चुनाव होगा, तो विधानसभा खत्म हो रही है। लेकिन यहां का जो वर्तमान में विधानसभा अध्यक्ष है राजस्थान में सीपी जोशी, उसने जनलेखा जो समिति है उसका सभापति पहले से नियुक्त कर दिया 2023-24 के लिए, और वो व्यक्ति है राजेंद्र पारीक हो गया, गोविंद सिंह डोटासरा हो गया, राजेंद्र राठौड़ हो गया, दिव्या मदेरणा हो गया। तो यहां आप आंसर क्या दोगे? या आपको आंसर देना राजेंद्र राठौड़। तो विधानसभा अध्यक्ष सीपी जोशी ने 2023-24 के लिए जनलेखा समिति का सभापति राजेंद्र राठौड़ को नियुक्त कर दिया। बहुत ही शानदार। तो देखो नेक्स्ट, तो आपको क्या करना है, जो मैं आपको एक्स्ट्रा चीजें बताऊं ना, जो मैं आपको एक्स्ट्रा चीजें बताता हूं उन चीजों पर ज्यादा फोकस करना है, ये आपके बहुत काम आने वाली चीजें। आप एक क्वेश्चन से, आप एक क्वेश्चन से कितने क्वेश्चन सोल्व कर सकते हैं, वहां से ये क्षमता निकल कर आती है। तो अब देखो ये ऐसी चीजें जिससे आपको सब्जेक्ट पर पकड़ बनानी है, सब्जेक्ट पर पकड़ बनानी है, तो आपको एक एक शब्द पर ध्यान देना जो मैं बताऊंगा। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है राजस्थान के किस खिलाड़ी को, राजस्थान का कोई खिलाड़ी है भाई, राजस्थान के किस खिलाड़ी को Asian canoe sprint championship, sprint championship के लिए भारतीय टीम में चुना है। दिख रहा होगा आपको sprint championship, Asian canoe, canoe कहते हैं नौकायन, यानी जल में दौड़ लगानी है भाई, आपको जल में दौड़ लगानी है, नौकायन दौड़ लगानी है। उस अवसर पर आप राजस्थान से भारतीय टीम में राजस्थान के किस खिलाड़ी को चुना गया? एशियन कैनो स्प्रिंट चैंपियनशिप, जो समुद्र में अपनी चीजें दिखाएगा, यानी अपनी स्पीड दिखाएगा। तो आपको कुछ ऑप्शन दिख रहे हैं, देखो दिख रहे होंगे सबको ऑप्शन दिख रहे हैं, सिद्धि शर्मा, भागिया शर्मा, राहुल डागोर, डागर और तनिष्क पटवा। <coughs> बहुत सारे लोगों ने पढ़ा भी होगा। देखो मैं आपको बता देता हूं, इसमें आपको ध्यान रखना है, एशियन कैनो स्प्रिंट चैंपियनशिप में जुड़ने वाला चुना गया, भारतीय टीम में चुना गया राजस्थान का व्यक्ति तनिष्क पटवा। खोपड़ी में सेव कर लो माइंड में, तनिष्क पटवा, तनिष्क पटवा, तनिष्क पटवा। क्या है तनिष्क पटवा? तो एशियन कैनो स्प्रिंट चैंपियनशिप में तनिष्क पटवा को भारतीय टीम में चुना गया। और तनिष्क पटवा है कहां का भाई? ये है उदयपुर का।
तनिष्क पटवा है कहां का? उदयपुर का। तो ये क्वेश्चन बनकर तैयार हो गया कि तनिष्क पटवा का संबंध, तनिष्क पटवा का संबंध राजस्थान के कौन से जिले से है? तो तनिष्क पटवा का संबंध किससे है? उदयपुर से। ध्यान रहेगा, ध्यान रहेगा भाई सबको। चलो देखो, एशियन कैनो स्प्रिंट, स्प्रिंट ये शब्द पकड़ लो आप, स्प्रिंट कहीं दिख जाए तनिष्क को पकड़ लो, तनिष्क को पकड़ लो तो उदयपुर को पकड़ लो, ठीक है। आपको चीजें पकड़नी है, स्थायी रूप से पकड़ेंगे, माइंड से निकलनी नहीं चाहिए। देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट देखेंगे केंद्रीय गृह मंत्रालय। क्वेश्चन पढ़ो पहले, केंद्रीय गृह मंत्रालय, केंद्रीय गृह मंत्रालय की सर्वोच्च रैंकिंग में प्रदेश का एकमात्र थाना है, प्रदेश का एकमात्र थाना है, थाना जो देश में दसवां स्थान जिसे दिया गया। तो राजस्थान का एक ऐसा थाना जिसे कह सकते हैं सर्वोच्च रैंकिंग तैयार की गई केंद्रीय गृह विभाग, गृह मंत्रालय। अब जानते हो पुलिस डिपार्टमेंट गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है, ये आप जानते हो, ठीक है, गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है, इसके अंतर्गत आता है पुलिस डिपार्टमेंट, पुलिस विभाग गृह विभाग के अंतर्गत आएगा, ठीक है, पुलिस विभाग, ठीक है। अब ये चीज ध्यान रखोगे, पुलिस विभाग, ठीक है। अब अपने को क्या करना है, पुलिस विभाग तो आप पुलिस से ही संबंधित भाई थाना हो गया, ठीक है। तो राजस्थान का एक ऐसा थाना है, राजस्थान का एक ऐसा थाना है जिसे भारत के दस, दसवां स्थान, भारत के सर्वश्रेष्ठ जो थाने हैं उनमें दसवां स्थान मिला है। आपको देर का हिंदूमल कोट है गंगानगर का, किशनगढ़ है अजमेर का, रामगंज बाजार है जयपुर का, नौहर है हनुमानगढ़ का। आप आंख बंद करके एक ही चीज सेव कर लो, अगर थानों में सर्वश्रेष्ठ पूछा जाए, अगर थानों में सर्वश्रेष्ठ पूछा जाए तो पकड़ लो हिंदूमल कोट गंगानगर, हिंदूमल कोट गंगानगर, हिंदूमल कोट गंगानगर। ध्यान रखेंगे हिंदूमल कोट क्यों फेमस है, हिंदूमल कोट क्यों फेमस है? तो राजस्थान जो है, इस राजस्थान में ये जो सीमा है, ये रेड क्लिफ रेखा है, ये रेड क्लिफ रेखा है जो भारत और पाकिस्तान के बीच में स्थित है, रेड क्लिफ रेखा है जो भारत और पाकिस्तान के बीच में स्थित है, ठीक है। ये रेड क्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच में स्थित है और इस रेड क्लिफ रेखा की स्टार्टिंग इसी हिंदूमल कोट से होती है, इसी बिंदु से होती है हिंदूमल कोट, और ये इसकी खत्म होती है यहां भाई, इसे अपन नाम दे सकते हैं वाखासर, बाखासर बाड़मेर तक। तो आपके दो क्वेश्चन सॉल्व हुए यहां से। कौन कौन से सॉल्व हुए भाई? मैंने आपको बताया दसवां स्थान कौन से थाने को मिला है, हिंदूमल कोट को मान लिया भाई, ये आपको पता है, ये थाना है, इसे आपको दसवां स्थान देना है। लेकिन हिंदूमल कोट भी क्यों फेमस है? हिंदूमल कोट फेमस है वो बिंदु है जहां से रेड क्लिफ रेखा स्टार्ट होती है, और भारत और पाकिस्तान के बीच में ये जो रेखा है, ये जो रेखा है भाई, इस रेखा को अपन नाम देते हैं रेड क्लिफ रेखा। ये कौन सी रेखा है? ये रेखा है रेड क्लिफ रेखा। ध्यान रखेंगे रेड क्लिफ रेखा।
आपको हमेशा ध्यान रखना है, भारत और पाकिस्तान के बीच में रेड क्लिफ रेखा है, इसकी कुल लंबाई है तैतीस सौ तेईस किलोमीटर, तैतीस सौ तेईस किलोमीटर। लेकिन राजस्थान में अगर हम बात करें तो राजस्थान में इसकी लंबाई है एक हजार सत्तर किलोमीटर। और आप ध्यान रखेंगे इसकी जो स्टार्टिंग है इसी हिंदूमल कोट से हो रही है और अंत का हो रहा है बाखासर बाड़मेर में, ठीक है। और इस हिंदूमल कोट को दसवां स्थान क्यों दिया गया, ऐसी क्या फैसिलिटी दी गई, या फैसिलिटी क्या देखी, फैसिलिटी ये थी भाई यहां पुलिस थाने में पुलिस कर्मचारियों के लिए खाने पीने रहने की यानी इतनी उत्तम व्यवस्था जो राजस्थान में कहीं नहीं है। तो ये व्यवस्थाओं को लेकर भारत के उन थानों में सम्मिलित हुआ, भारत के उन थानों में सम्मिलित हुआ जो सर्वश्रेष्ठ ट्रैकिंग रखते हैं व्यवस्थाओं को लेकर, ठीक है। नेक्स्ट चले अगला, देखो दसवां स्थान, आप बड़े गर्व की बात है भाई, हमारा एक थाना है जो दसवें नंबर, भारत में दसवें नंबर पर आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या है, जल बचाओ। पहले आप क्वेश्चन को देखो, देखने के बाद आप चीजें, बहुत सारी चीजें समझ जाओगे। जल बचाओ आज काम आएगा कल। देखो कितना शानदार थीम रखी गई है। ये क्या एक थीम है, थीम जानते हो, यानी उद्देश्य, यानी किस चीज पर हमें काम करना। थीम क्या रखी गई है, जल बचाओ आज काम आएगा कल, जल बचाओ आज काम आएगा कल। बड़ी शानदार थीम रखी गई है, बड़ी शानदार थीम रखी गई है। लेकिन इस थीम के तहत हमें क्या करना, जल का संरक्षण। और इस थीम को लेकर, जल संरक्षण को लेकर कॉन्क्लेव यानी एक सभा आयोजित की है, कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया। कॉन्क्लेव यानी सारे लोगों को आमंत्रित करो भाई, और हम इस, इस चीज, इस मुद्दे को लेकर विचार विमर्श करेंगे सारे लोग मिलकर कि जल बचाओ आज काम आएगा कल, इसके लिए कॉन्क्लेव आयोजित किया गया। तो कहां किया गया, सिरोही में, जयपुर में, जोधपुर में, डूंगरपुर में, कहीं तो किया गया होगा। तो यहां पर क्या करेंगे, यहां आंसर देंगे जयपुर। तो जल बचाओ आज काम आएगा कल थीम को लेकर ये हमारी, हमारी जो जल संरक्षण कॉन्क्लेव है वो जयपुर में आयोजित किया गया, ठीक है। शानदार क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार। नेक्स्ट चले, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे सारे लोग। देखो कम टाइम में ज्यादा चीजों को कवर करेंगे पर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो सारे लोग, ये भी शानदार क्वेश्चन है भाई। क्वेश्चन पढ़ो पहले तो, Atal progress way, Atal progress way, progress, progress क्या है, प्रोग्रेस यानी चलने वाली चीजें, यानी ये काम चल रहा है भाई प्रेजेंट में, ठीक है। तो अटल प्रोग्रेस वे, वे यानी रास्ता, यानी अटल नाम से कोई रास्ता है जो प्रोसेस में, जिसका निर्माणाधीन है, यानी जिसका निर्माण हो रहा है। तो राजस्थान के किस जिले, राजस्थान के किस जिले से होकर गुजरेगा अटल प्रोग्रेस वे, यानी अटल नाम से एक रास्ता बनाया जा रहा है जो प्रक्रियाधीन है, वो कहां राजस्थान में कहां से गुजरेगा, पहले मैं आपको बता देता हूं। देखो राजस्थान है भाई, ठीक है, पतंगाकार अपने राजस्थान ले लिया, ये राजस्थान हो गया।
राजस्थान के यहां स्थित है यूपी, राजस्थान के कहां, यहां एक राज्य है यूपी, ठीक है, यूपी, यूपी में एक जगह है इटावा, इटावा, ठीक है। ये अटल प्रोग्रेस वे जो रास्ता है ये इटावा से स्टार्ट हुआ है, इटावा से स्टार्ट होकर ये एमपी में आया, एमपी में भिंड मुरैना नाम के जिले उनसे गुजरा, भिंड मुरैना से गुजरा, ठीक है, भिंड मुरैना से गुजर गया, चलो यहां से भी गुजार दिया, और इनसे गुजरने के बाद ये राजस्थान में एंट्री कर गया, और राजस्थान में ये यहां से ऐसे करके गुजरेगा, और राजस्थान में तो जो जगह है जहां से गुजरेगा वो है कोटा और एक है बारा, कोटा और बारा। और आपको देखो मैं ये कहूं इनमें ऑप्शन में आपको कोटा और बारा दोनों दिख रहे हैं क्या कहीं? सारे लोग देखो मैंने पूरी प्रोसेस बता दी है, पूरी प्रोसेस बता दी है। अब आपका आंसर सबसे पहले आना चाहिए, आप आंसर आराम से दे सकते हो, मैंने जो चीजें बताई हैं आपको, ठीक है। तो बारह भी दे रखा है, कोटा भी दे रखा है, और यहां चौथा दे रखा है ए व वी दोनों। क्लिक करो, सेलेक्ट करो, कोई दिक्कत ही नहीं भाई। मैंने आपको सारी प्रोसेस क्या बताई कि अटल, अटल नाम से एक रास्ता बनाया जा रहा है, प्रक्रियाधीन है, वो बनाया जा रहा है, तो इसका प्रारंभ, ये तो प्रारंभिक बिंदु हो गया, इटावा से स्टार्ट हो रहा है इसका निर्माण, ठीक है, ये तो प्रारंभ हो गया, इटावा से तो प्रारंभ हो रहा है, फिर एमपी में आया, यूपी के बाद एमपी में एंट्री कर गया, ठीक है, एमपी में भिंड और मुरैना से गुजरा, भिंड मुरैना से गुजर के राजस्थान में दो जिलों से गुजरेगा, कोटा और बारा। तो अटल प्रोग्रेस वे राजस्थान के कितने जिलों से गुजरा है? दो। कौन कौन से बताओ एक बार, कौन कौन से, सारे लोग कमेंट करो भाई, क्या कर रहे हो, ठीक है। तो देखो इसका आएगा भाई कोटा और बारा, कोटा और बारा अटल प्रोग्रेस वे, तो ए और वी दोनों हो गए। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या है, किस जिले में, किस जिले में, देखो यहां किस जिले में, अगला क्वेश्चन और भी शानदार दिखने वाला है, किस जिले में प्रदेश के पहले फ्लोटिंग, फ्लोटिंग देखो शानदार, floating solar, floating solar plant का उद्घाटन किया गया है। यानी मार्च 2023 में प्रदेश के पहले फ्लोटिंग सोलर प्लांट का उद्घाटन कब किया गया, कहां किया गया? तो मार्च 2023 में आपसे पूछा जाएगा उद्घाटन कहां हुआ भाई। आपको जिले दे रखे हैं, जयपुर हो गया, उदयपुर हो गया, अजमेर हो गया, कोटा हो गया। उम्मीद आप एक बार गैस करो कहां हो सकता है, कहां हो सकता है भाई, कहां हो सकता है, सारे लोग गैस करो एक बार, मैं बता देता हूं आपको कहां जाएगा ये। तो एक फ्लोटिंग सोलर प्लांट बनाया जा रहा है, उस प्लांट का काम है विद्युत निर्माण करना। क्या करना? विद्युत निर्माण करना। उस प्लांट का काम है विद्युत निर्माण करना। तो इन्होंने क्या किया है, एक झील के निर्माण का एक गड्ढा की बनाया है और वह सोलर प्लांट स्थापित किया गया है। और जो सोलर प्लांट है, फ्लोटिंग सोलर प्लांट है, यहां से विद्युत निर्माण का काम कर रहे हैं।
विद्युत निर्माण, इस सोलर प्लांट का ये यूज करेंगे विद्युत निर्माण में, विद्युत निर्माण होगा। अगर विद्युत निर्माण है तो इसमें बताते हैं कि एक दिन में पर डे पांच हजार यूनिट, पांच हजार यूनिट बिजली बनाई जाएगी। अब देखो कितना शानदार, इसका मतलब बिजली कंपनियों को कितना फायदा होगा, लाइट बनाई जाएगी, बिजली बनाई जाएगी और वहां तक पहुंचाई जाएगी ये जहां उपलब्ध नहीं है, व्यवस्थाएं नहीं है, वहां व्यवस्थाएं पहुंचाई जाएंगी। तो एक ऐसा फ्लोटिंग सोलर प्लांट बनाया जा रहा है जिसका उद्देश्य विद्युत निर्माण का है, जिसका उद्देश्य भाई विद्युत निर्माण का उद्देश्य है, जिसे एक दिन में, जिसे एक दिन में पांच हजार यूनिट बिजली बनाने का उद्देश्य रखा गया है। अब बारी आती है जो आप वेट कर रहे हो, वो आंसर है उदयपुर। कौन सा है भाई? उदयपुर। उदयपुर बहुत सारे लोगों ने गैस किया है लेकिन मुद्दे तक नहीं पहुंच पाए। कोई बात नहीं, आज के बाद आप इस मुद्दे को लेकर पकड़ के बैठे रहो। आप इस मुद्दे को, ऐसा मुद्दा है, आप लेटेस्ट जितने एग्जाम आ रहे हैं आपके राजस्थान से रिलेटेड, आप कंफर्म है सौ परसेंट एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, सौ परसेंट आपको एक क्वेश्चन में देखने को मिलेगा। ठीक है, नेक्स्ट चले। ठीक है, अब ध्यान रखना है जो मैं पढ़ा रहा हूं ना, ये जो पढ़ा रहा हूं ये ऐसे नहीं है कि आज करंट है तो कल चेंज हो जाएगा, ये तो भाई बनेगा ही बनेगा। तो ये कल के लिए स्टैटिक जीके का रूप धारण कर लेगा जो आपको आना चाहिए। तो मैंने पहले ही कहा है जो मैं क्वेश्चन का पैटर्न है वो क्वेश्चन का पैटर्न इसलिए जरूरी है आपको ध्यान रखना, क्योंकि ये चीजें आगे जाकर आपके लिए फिक्स हो जाएंगी कि ये तो भाई याद रखनी है। ठीक है, और जब भी पेपर दोगे आपको मैं दिखाऊंगा। ठीक है, देखो आपको मेरी याद आएगी जब उस टाइम कि भाई ये क्वेश्चन करवाया था। देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो, कृषि यंत्र नवाचार, कृषि यंत्र नवाचार में life time achievement, life time achievement पुरस्कार से, लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से, और मैं कहता हूं सम्मानित किशन लाल सुथार। देखो ये व्यक्ति का नाम है किशन लाल सुथार, या लिख देता हूं मैं। पहले आप क्वेश्चन को पढ़ो और पढ़ने के बाद आप चीजों को सोचो, और मैं सौ परसेंट कहता हूं आप गलती कभी नहीं करोगे। किशनलाल सुथार, यानी किशनलाल सुथार किस जिले से संबंधित है, किस जिले से संबंधित है? तो कृषि यंत्र नवाचार, यानी आप जानते हो कृषि यंत्र नवाचार क्या है? कृषि यंत्र यानी कृषि से संबंधित यंत्र बनाना, यानी जो चीज उपयोगी सामग्री है उसका निर्माण करने के लिए बनाया जाता है। और एक व्यक्ति है जो इसमें ये, अब ध्यान रखना, ये कम एजुकेटेड, पढ़ा लिखा इतना नहीं है, इतनी एजुकेशन नहीं है, लेकिन ये व्यक्ति इतना ज्यादा टैलेंटेड है कि ये कृषि के यंत्र तक बना देता। मूंगफली का दाना निकालने का यंत्र मशीन भी इसने बनाई है, उसका इनोवेशन भी किया था। यानी देखो इसकी काबिलियत देखो आप, इसका टैलेंट देखो, इसने मूंगफली का दाना अंदर से, यानी मूंगफली में से अंदर से दाना निकालने की एक मशीन तैयार कर दी। तो कृषि से संबंधित यंत्र बनाने की ये नवाचार नए नए यंत्र लाता है। तो इसको अब लोगों की नजरों में आ गया और आने के बाद इसे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है इन यंत्रों से संबंधित। तो किशनलाल सुथार है कहां का, आपको आंसर ये देना है। तो आपको आंसर ये देना है, तो जयपुर हो गया, अजमेर हो गया, बीकानेर हो गया, जोधपुर हो गया। किशनलाल सुथार का संबंध है बीकानेर से। किशनलाल सुथार का संबंध किससे है? बीकानेर से, ठीक है। देखेंगे नेक्स्ट, देखेंगे नेक्स्ट। देखो इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में राजकीय, हाल ही में राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान, हाल ही में राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान हिंडौली, हिंडौली कहां है भाई? बूंदी। अब एक शब्द को पकड़ लो, नया शब्द आ रहा है आजकल, नया शब्द आ रहा है आपको पेपर में देखने को भी मिलेगा, नया शब्द आ रहा है हिंडौली। हिंडौली कहां है? बूंदी में। कई बार आ जाता है हिंडौली का संबंध किससे है? बूंदी से। तो हाल ही में राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान यानी उद्योग में ट्रेनिंग देने के लिए एक संस्थान खोला गया हिंडौली बूंदी में, और इस संस्थान का राजकीय औद्योगिक औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान नाम दिया है, लेकिन अब इसका नाम चेंज कर दिया। नाम क्या कर दिया? चेंज। तो हिंडौली में जो औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान है उसका नाम चेंज करके क्या रखा गया है? तो यहां दिख रहा है आपको राजीव गांधी राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान, महात्मा गांधी राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान, राजस्थान राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान भीमराव अंबेडकर के नाम से। कल मैंने आपको क्या बताया था, गैस सिलेंडर के लिए पांच सौ रुपए में, पिछली क्लास में गैस सिलेंडर के लिए पांच सौ रुपए में गैस सिलेंडर के लिए योजना चलाई गई है, जिसका नाम किसके नाम पर कर दिया है? इंदिरा गांधी के नाम पर। और यहां राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान, तो दो चीजों के नाम चेंज हुए, सिलेंडर देना उसका नाम इंदिरा गांधी के नाम पर, और ये जो प्रशिक्षण संस्थान इसका नाम भी भीमराव अंबेडकर के नाम पर कर दिया है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान। तो ध्यान रखेंगे, ठीक है, बिल्कुल वेरी गुड, सारे लोग एक बार कंटिन्यू आंसर देंगे, ठीक है। अगर किसी को समस्या है तो आप कमेंट कर सकते हैं, अपन फोकस यहां एक बार इन चीजों पर फोकस है, ठीक है। देखो बहुत ही क्योंकि कम टाइम में हमें बहुत सारी चीजें पढ़नी है, आपको बहुत ज्यादा कंटेंट कराना है, बहुत सारी चीजें पढ़ानी है। देखो अगला क्वेश्चन देखेंगे, राजस्थान में, राजस्थान में किस विभाग ने, राजस्थान में किस विभाग ने साइबर सुरक्षा, साइबर सुरक्षा जानते हो आप? साइबर सुरक्षा, साइबर सुरक्षा है जो ऑनलाइन, यानी जो ऑनलाइन ठगी चल रही है, साइबर सुरक्षा यानी टेक्निकल चीजों में जो फिर आ, जो आ, ये कह सकते हैं जो हैक आ, ये हैक कर लेते हैं साइटों को या किसी चीज को डेटा चुरा लेते हैं, तो साइबर सुरक्षा यानी टेक्निकल चीजों को, टेक्निकल चीजों को आ, ये कह सकते हैं उन्हें सुरक्षित करने के लिए नौ माह के लिए ऑनलाइन डिप्लोमा कोर्स का उद्घाटन किया है। यानी साइबर सुरक्षा से बचने के लिए, साइबर क्राइम से बचने के लिए, इसकी सुरक्षा के लिए एक विभाग है जिसने ऑनलाइन डिप्लोमा कोर्स का उद्घाटन कर दिया है कि सबको साइबर सेल के लिए आपको 9 माह का एक डिप्लोमे के लिए आपको इसकी ट्रेनिंग दी जाएगी। तो ऐसा कौन सा विभाग है जिसने ट्रेनिंग का घोषणा करी? सूचना एवं जनसंपर्क विभाग, पुलिस विभाग, स्वास्थ्य विभाग, शिक्षा विभाग। तो ध्यान रखना, अब देखो सूचना जनसंपर्क विभाग है, पुलिस विभाग, स्वास्थ्य विभाग को क्या जरूरत पड़ रही है भाई, ठीक है। शिक्षा विभाग को भी इतनी जरूरत नहीं पड़ती। पुलिस विभाग यानी क्राइम जो चीजें, क्राइम की जो चीजें वो पुलिस डिपार्टमेंट से जाती हैं। बिल्कुल Rakesh Kumar very good, Rakesh Kumar very good. Police विभाग ने चलाया है, पुलिस विभाग ने, उन्होंने बताया कि सभी पुलिस अधिकारियों को, कर्मचारियों को साइबर सुरक्षा के लिए ये कह सकते हैं इनको ट्रेनिंग दो और इन्हें कोर्स डिप्लोमा लेना जरूरी है, 9 माह का डिप्लोमा, जिससे आप साइबर से, साइबर सुरक्षा में ये कह सकते हैं साइबर क्राइम से बच सकते हैं, ठीक है। आपको जरूरत है, पुलिस विभाग को बहुत ज्यादा नीड है इसकी। देखो नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट देखो कौन सा एक बाघ अभ्यारण्य है, कौन सा एक बाघ रणथंभौर से निकलकर मध्य प्रदेश के कूनो, देखो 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 कूनो पार्क में, मध्य प्रदेश में एक नेशनल पार्क है कूनो नेशनल पार्क, और कूनो नेशनल पार्क में रणथंभौर से एक बाघ को कूनो में ट्रांसफर किया गया, यानी मैं कह सकता हूं एक ट्रांसफर किया गया। तो ऐसा क्या है, देखो नेक्स्ट देखो इसमें ऐसा क्या है, तो ध्यान रखना आपको ऑप्शन दे रखा है तो बाघों के नाम है टी एक सौ छह, टी एक सौ सोलह, टी एक सौ छब्बीस, टी एक सौ छत्तीस। तो इनमें एक ऐसा बाघ है जो रणथंभौर में था, लेकिन अभी उसे निकालकर कूनो नेशनल पार्क में ट्रांसफर कर दिया गया है। तो अब ध्यान रखना इस बाघ का नाम है टी एक सौ छत्तीस, टी एक सौ छत्तीस, टी एक सौ छत्तीस। अब आपसे पूछा जाएगा टी एक सौ छत्तीस को क्यों निकाल दिया गया, टी एक सौ छत्तीस को क्यों निकाला, क्योंकि टी एक सौ छत्तीस जो है भाई इसको टी एक सौ सोलह ने टिकने ही नहीं दिया। अब देखो आप ध्यान रखना, अब दो भाई जानवर हैं या दो जानवर हैं वो दोनों ही मांसाहारी हैं, तो इन दोनों में जब एक जैसे होते हैं तो इनमें एक दूसरे से घृणा होती है शिकार को लेकर, यानी मांस को लेकर कि ये प्राप्त नहीं कर पाए, मुझसे पहले प्राप्त नहीं कर पाए। तो इस कंपटीशन में रणथंभौर में कंपटीशन चल रहा था टी एक सौ सोलह और टी एक सौ छत्तीस में, तो जो शक्तिशाली होगा वो तो रहेगा और जो कमजोर होगा उसे रहने नहीं दिया जाएगा। तो टी एक सौ सोलह ने टी एक सौ छत्तीस की स्थिति खराब कर दी वहां। इसे ये कह सकते हैं इनमें इतनी ज्यादा विरोध होता था, दोनों में लड़ाइयां होती थी, जिसके कारण इसकी सुरक्षा को देखते हुए इसे टी एक सौ छत्तीस को रणथंभौर से निकालकर कूनो मध्य प्रदेश पहुंचा दिया गया। लेकिन आप ध्यान रखना इसका रीजन पूछा जाए भाई क्यों निकाला गया, क्योंकि टी एक सौ सोलह ने से टिकने ही नहीं दिया, टी एक सौ सोलह ने से टिकने ही नहीं दिया। नेक्स्ट देखेंगे।
नेक्स्ट देखो, राजस्थान में राजस्थान में मुख्यमंत्री, राजस्थान में मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह, मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह एवं अनुदान योजना के अंतर्गत अनुदान राशि को बढ़ाकर कितना कर दिया गया है। यानी अब ध्यान रखना कि मान लो आ, सरकार द्वारा कोई विवाह करवाए जाते हैं, भाई मान लो किसी पर व्यवस्था नहीं है घर वालों पर, तो गवर्नमेंट हेल्प करेगी, गवर्नमेंट हेल्प करेगी और एक संस्था होगी, वो संस्था उस शादी करवाएगी, संपन्न करवाएगी। तो उसके लिए मुख्यमंत्री, इसके लिए मुख्यमंत्री द्वारा, मुख्यमंत्री द्वारा सामूहिक विवाह जो दिया जाएगा उसमें एक अनुदान दिया जाएगा, एक राशि अफोर्ड करी जाएगी और उस आ, ये कह सकते हैं जोड़े बाय, यानी प्रत्येक जोड़े के लिए सामूहिक विवाह में एक राशि तय की गई है। उनमें देखो आपको दिख रहे हैं पंद्रह हजार है, अठारह हजार है, इक्कीस हजार है, पच्चीस हजार है। तो अनुदान जो राशि है वो पच्चीस हजार कर दी गई है। लेकिन आप यह एक चीज और ध्यान रखेंगे जो मोस्टली इंपॉर्टेंट भी क्या है, ये जो पच्चीस हजार की राशि है ये प्रति जोड़े पे है, यानी शादी हो रही है तो प्रति जोड़े में, प्रति जोड़ा, यानी शादी के लिए प्रत्येक जोड़े को दी जाएगी, प्रत्येक जोड़े को जो राशि फिक्स की गई है वो पच्चीस हजार है। इनमें भी बंटवारा होगा, इनमें भी बंटवारा होगा। जो दुल्हन होगी भाई, <clears throat> दुल्हन होगी उसे दी जाएगी इक्कीस हजार की राशि, और जो ट्रस्ट है या जो संस्था है जो ये करवा रही है उस संस्था को राशि दी जाएगी चार हजार रुपए प्रति जोड़े पर। शादी कराने में ट्रस्ट संस्था को चार हजार, राकेश कुमार इक्कीस हजार नहीं पच्चीस हजार है, ठीक है। तो अब ध्यान रखिएगा, सामूहिक विवाह में मुख्यमंत्री अनुदान देगा पच्चीस हजार प्रति जोड़े पच्चीस हजार, और संस्था को देंगे चार हजार, और दुल्हन का कितना हिस्सा होगा इक्कीस हजार, ठीक है, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल वेरी गुड, बिल्कुल वेरी गुड। तो नेक्स्ट आप ध्यान रखेंगे अगला क्या है क्वेश्चन, देखो अगला क्वेश्चन भी शानदार है, मन की बात, मन की बात का सौवां संस्करण। देखो मन की बात का सौवां संस्करण, ये पकड़ लो आप, ये मुख्य बात है मन की बात। आपने देखा होगा कि नरेंद्र मोदी द्वारा जो प्रधानमंत्री भाई पीएम है उसने बहुत ज्यादा चर्चित रही थी मन की बात, ये मतलब बहुत ज्यादा चर्चित रहा था, ये अपन कह सकते हैं क्रांतिकारी रूप भी धारण किया था, हर जगह मन की बात मन की बात ये चलता रहा था। तो इसका सौवां संस्करण है, तो इसका क्या है भाई सौवां संस्करण है। और सौवें संस्करण के अवसर पर राजस्थान का एक किला है, राजस्थान के किला है मन की बात के इस संस्करण में, जिससे प्रोजेक्शन मैपिंग यानी जो मैपिंग बनाई गई है कि कहां से कहां तक, कहां से कहां तक ये कह सकते हैं ये मन की बात को पहुंचाया जाए, तो इसका रेडियो के माध्यम से प्रसारण किया जाएगा और रेडियो के माध्यम से प्रसारण किया जाएगा तो उन्होंने मैपिंग की गई है कि किस किस जगह को मैप में लिया जाएगा, मन की बात में किस किस जगह को इंगित किया जाएगा। तो ये जो शो है भाई इसमें राजस्थान का कौन सा जिला निर्धारित किया गया, चित्तौड़गढ़, आमेर, मेहरानगढ़, कुंभलगढ़। तो आपको क्या करना है, या आपको ध्यान रखना है वो क्या है, देखो।
इसमें आपको रखना है चित्तौड़गढ़ के किला। क्या रखना है? चित्तौड़गढ़ के किला। वेरी गुड ये राकेश जी कह रहे हैं इसमें राजस्थान के तीन व्यक्ति शामिल हुए। बिल्कुल राकेश जी बिल्कुल सम्मिलित हुए, लेकिन मैंने आपको क्या बताया कि आपको सारे टाइप के क्वेश्चन आएंगे अभी, तो विस्तार से तब बताएंगे आपको, ठीक है। तो आप ठीक है, नेक्स्ट देख लेंगे दुष्यंत सिंह, बिल्कुल सारे लोगों को पता है, इसका मतलब इंटरेस्ट आ रहा है, इसका मतलब इंटरेस्ट आ रहा है सारे लोगों को, ठीक है भाई। नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन क्या है। अभी एक बार सारे बच्चे आंसर देंगे मुझे, इस क्वेश्चन को पढ़ेंगे एक बार, सारे बच्चे इस क्वेश्चन को पढ़ो, एक बार ध्यान से पढ़ना, एक बार फिर आंसर देने की कोशिश करो, पढ़ो भाई एक बार। देखो मैं आपको बता देता हूं यह क्या है। हाल ही में, हाल ही में किस एक गोडावन प्रजनन केंद्र है, गोडावन एक पक्षी है, ठीक है, और ये मैं कहूं भाई ये प्रजनन केंद्र पर कैप्टिव ब्रीड, कैप्टिव ब्रीड द्वारा, यानी कैप्टिव ब्रीड के दो चूजों ने जन्म लिया, यानी ये मैं कह सकता हूं दो नए चूजे जन्म लिए गोडावन प्रजनन केंद्र पर। गोडावन प्रजनन केंद्र पर दो नए चूजों ने कैप्टिव ब्रीड के माध्यम से जन्म लिया है। तो आपको पढ़ना कैसे है कि ये दो चूजे जिन्होंने जन्म कहाँ लिया, सोरसन बारह में, सम जैसलमेर में, रामदेवरा जैसलमेर में और सांकलिया। ये सांकलिया है भाई, ये क्या है? सांकलिया, ये सांकलिया नाम की जगह है, ठीक है। आपको ऑप्शन में बताना है कि दो नए चूजों ने जन्म कहाँ लिया है, तो ये मरुस्थलीय क्षेत्र, डेजर्ट क्षेत्र है सम जैसलमेर, वहां इन्होंने जन्म लिया है। तो ये ध्यान रखेंगे आप कि एक प्रजनन, गोडावन प्रजनन केंद्र है या कैप्टिव ब्रीड के दो चूजों ने जन्म लिया, वो डेजर्ट क्षेत्र है सम जैसलमेर, ध्यान रखेंगे सम जैसलमेर, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखो 28 अप्रैल, नेक्स्ट देखेंगे 28 अप्रैल 2023, 28 अप्रैल 2023 को प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट पंद्रहवीं, प्रोजेक्ट पंद्रहवीं के तहत किस युद्धपोत का, किस युद्धपोत का समुद्री परीक्षण शुरू किया गया? तो आईएनएस विशाखापत्तनम, मोरमुगाओ, आईएनएस इम्फाल, सूरत। यहां आप एक चीज ध्यान रखेंगे कि युद्धपोत है और ये अप्रैल में एक प्रोजेक्ट जारी किया गया समुद्री परीक्षण के लिए कि समुद्र में अपन कह सकते हैं कि समुद्र में कितनी आ, ऐसी चीजें जिन्हें हम खोज सकते हैं जो उपयोगी चीजें, उसके लिए समुद्री परीक्षण के लिए एक युद्धपोत तैयार किया गया है। उस युद्धपोत का नाम है आईएनएस इम्फाल। क्या नाम है? आईएनएस इम्फाल। ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखेंगे।
नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन। नेक्स्ट देखो, ये बड़ा शानदार क्वेश्चन है, इसमें मैं काफी चीजें आपको बताने वाला हूं। एक बार क्वेश्चन पढ़ लो आप। हाल ही में, हाल ही में भारत पाकिस्तान के बीच 1971 में, आपको ध्यान है, भारत और पाकिस्तान के बीच में 1971 में युद्ध हुआ था और यह एक पोस्ट थी लोंगोवाला पोस्ट, या कौन सी पोस्ट थी? लोंगोवाला पोस्ट। भारत और पाकिस्तान की सीमा है, इस भारत और पाकिस्तान की सीमा में युद्ध के दौरान एक लोंगेवाला पोस्ट थी और यह युद्ध के दौरान युद्ध का हीरो रहा था भैरव सिंह। भैरव सिंह का निधन हो गया था लड़ते हुए। वह राजस्थान के किस जिले से बिलोंग करता था? तो आपको फोकस कहां करना है? इस युद्ध का हीरो, इस युद्ध का हीरो कौन है? भैरव सिंह। लेकिन सबसे खास बात क्या है? सबसे खास बात है भैरव सिंह राजस्थान से बिलोंग करता था। भैरव सिंह किससे बिलोंग करता था? राजस्थान से। तो ऐसा कौन सा जिला है जहां भैरव सिंह बिलोंग करता था, जिस जिले से, और उसकी इस युद्ध के दौरान मृत्यु हुई? तो आपको जिले दर के जैसलमेर है, बीकानेर है, जोधपुर है, बाड़मेर है। तो आप ध्यान रखना भैरव सिंह का संबंध जोधपुर से। भैरव सिंह का संबंध किससे? जोधपुर से। मैं आपको लेटेस्ट चीज बताता हूं क्या है। आपने बॉर्डर मूवी देखी होगी, आपने बॉर्डर मूवी देखी होगी, और जो बॉर्डर मूवी है उस बॉर्डर मूवी में भैरव सिंह नाम के एक कैरेक्टर दिखाया गया है। और आपको ध्यान हो तो अगर आपने देखी होगी, मुझे लगता है जहां तक मुझे पता सारे बच्चों ने देखने की बॉर्डर मूवी, उसमें जो सुनील शेट्टी का रोल होता है वो भैरव सिंह का रोल था। सुनील शेट्टी ने जो बॉर्डर मूवी में रोल किया है वो भैरव सिंह का किया है, जो युद्ध में लड़ते हुए मारा जाता है। लेकिन जो भैरव सिंह है इसका संबंध कौन से जिले से भाई? जोधपुर से। और जो भारत पाकिस्तान युद्ध था, इस भारत पाकिस्तान युद्ध में भारत ने भारत की सेना ने तिरानवे हजार से लगभग इतने सैनिकों को पाकिस्तान के को बंदी बना लिया था और इसको रोका गया था एक समझौते के तहत, और एक समझौता किया गया था शिमला समझौता उन्नीस सौ बहत्तर में, जिसके तहत इस युद्ध को रोका गया था, शिमला समझौता उन्नीस सौ बहत्तर में। उसके बाद ये रोका था, इंदिरा गांधी ने समझौता किया था पाकिस्तान के प्रधानमंत्री जुल्फिकार भुट्टो से, तब इस युद्ध पर विराम लगाया गया था। लेकिन हमें यह ध्यान रखना है आपको भैरव सिंह जोधपुर से और भैरव सिंह बॉर्डर मूवी में सुनील शेट्टी ने इसका रोल किया था। ठीक है, नेक्स्ट चले, ध्यान रहेगा, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वेरी गुड। नेक्स्ट देख, नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट देखेंगे अगला क्या है। हाल ही में, हाल ही में किसी सरकारी विश्वविद्यालय से मानद उपाधि, किसी सरकारी विश्वविद्यालय से मानद उपाधि डॉक्टर ऑफ लिटरेचर प्राप्त करने वाले राजस्थान के पहले खिलाड़ी कौन है? तो सोनू कह रहे हैं सर ये उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ है, तो, तो मैं कहां हुआ? उन्नीस, सोनू क्या कह रहे हो आप ये बताओ पहले।
इनकी डेथ हो गई थी, मूवी बाद में आई है, डेथ हो गई थी उसके बाद मूवी आई है, तो मूवी में इनका रोल किया गया है, तो युद्ध के दौरान की है ना, तो ये ध्यान रखेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में सरकारी विश्वविद्यालय से मानद उपाधि डॉक्टर ऑफ लिटरेचर प्राप्त करने वाले राजस्थान के पहले खिलाड़ी कौन बन गए? राजस्थान का पहला खिलाड़ी कौन बन गया जिसे डॉक्टर ऑफ लिटरेचर की उपाधि दी गई है? कृष्णा पूनिया हो गया, कृष्णा पुनिया हो गई, देवेंद्र झाझड़िया हो गया, अवनी लेखरा, राज्यवर्धन सिंह राठौड़। तो यहां आप क्या करोगे, या एक आंसर दोगे कि doctor of literature, doctor of literature की सरकारी विश्वविद्यालय से मानद जो उपाधि है वो देवेंद्र झाझड़िया को दी गई है। किसको दी गई है? देवेंद्र झाझड़िया को। ध्यान रखेंगे, देवेंद्र झाझड़िया को डॉक्टर ऑफ लिटरेचर की उपाधि दी गई है। तो राजस्थान का है भाई देवेंद्र झाझड़िया। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, राज्य में मेडी टूरिज्म, राज्य में मेडी टूरिज्म वेलनेस सेंटर का शिलान्यास देखा गया है। राज्य में मेडी टूरिज्म वेलनेस सेंटर का शिलान्यास किया गया है। आपसे पूछा जाएगा कहां किया गया है, नाकोड़ा बाड़मेर में, नाथद्वारा राजसमंद में, मंडफिया चित्तौड़गढ़ में और लोटा भरतपुर में। कहां किया गया, आपको ये आंसर देना है, ठीक है। कोशिश किया करो भाई, कोशिश किया करो। बाकी आप ध्यान रखना, अपने को टाइम खराब नहीं करना है, अपने को ज्यादा से ज्यादा चीजें पढ़नी है। तो मेडी टूरिज्म वेलनेस सेंटर का शिलान्यास किया गया है, तो ये किया गया है नाथद्वारा राजसमंद में। कहां किया गया है? नाथद्वारा राजसमंद में। तो ध्यान रखेंगे, राज्य में मेडी टूरिज्म वेलनेस सेंटर का शिलान्यास नाथद्वारा राजसमंद में किया गया है। और आपको ध्यान रखना है, नाथद्वारा राजसमंद इंपोर्टेंट है, यह राजस्थान के वल्लभ संप्रदाय की प्रमुख पीठ है, वल्लभ संप्रदाय की प्रमुख पीठ है, ठीक है। वल्लभ संप्रदाय क्यों पीठ है भाई? तो वल्लभ संप्रदाय ये कहते हैं, वल्लभ संप्रदाय जहां कृष्ण के बाल रूप की पूजा की जाती है, कृष्ण के बाल रूप की पूजा की जाती है, कृष्ण के बाल रूप की पूजा की जाती है। तो आप ध्यान रखना, कृष्ण के बाल रूप की जो पूजा की जाती है वो किस संप्रदाय में की जाती है? तो की जाती है वल्लभ संप्रदाय में। और ये इसकी पीठ का है नाथद्वारा राजसमंद में, जहां क्या लगाया गया है, मेडी टूरिज्म वेलनेस सेंटर। तो ध्यान रहेगा, ध्यान रहेगा। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखेंगे, ध्यान रखेंगे, छोटी छोटी बातों को अपने को कवर करना, छोटी छोटी बातों को ध्यान रखना है, ठीक है। देखेंगे नेक्स्ट, हाल ही में, हाल ही में थाईलैंड के पटाया, ये देखो, ये पकड़ लो आप, पटाया। तो पटाया में कुछ ना कुछ तो ऐसी कैसी कोई प्रक्रिया है जो राजस्थान से रिलेटेड है इसका मतलब। तो मैंने यहाँ लिख दिया हाल ही में, हाल ही में थाईलैंड, तो थाईलैंड में एक जगह पटाया में आयोजित उनचालीसवीं, उनचालीसवीं अंतरराष्ट्रीय महिला बॉडी बिल्डर, यानी एक महिला बॉडी बिल्डर, इसकी प्रदर्शनी हुई, बॉडी बिल्डर, बॉडी बिल्डिंग यानी प्रतियोगिता हुई इसका मतलब। तो प्रतियोगिता में इसने क्या जीता है? स्वर्ण पदक, स्वर्ण पदक जीता, ठीक है, मान लिया मैंने। भाई उस महिला का नाम क्या है? तो प्रिया मेघवाल। क्या नाम है भाई? प्रिया मेघवाल। लेकिन इसका संबंध कैसे है? राजस्थान से। भाई ये तो बड़ी शानदार बात बन गई कि राजस्थान की एक महिला है जिसे महिला बॉडी बिल्डर्स की प्रतियोगिता में पटाया थाईलैंड में हुई उनचालीसवीं प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक मिला है। इसका मतलब अपने यहाँ महिलाओं में भी कमी नहीं, बड़ी शक्तिशाली महिला है फिर तो इसका मतलब है भाई ये थाईलैंड में जाकर बॉडी बिल्डिंग में स्वर्ण पदक जीत के लाई है। और बिलोंग कहां से करती है? राजस्थान से। बिलोंग कहां से करती है? राजस्थान से। तो इसमें पूछा क्या गया है कि प्रिया मेघवाल का संबंध किस राजस्थान के किस जिले से है? तो प्रिया मेघवाल, देखो यहां आपको ऑप्शन दिख रहे हैं, प्रिया मेघवाल का संबंध जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, टोंक। तो आप ध्यान रखना प्रिया मेघवाल का संबंध है बीकानेर से। बड़ा ही शानदार क्वेश्चन बनेगा, प्रिया मेघवाल का संबंध किससे है? बीकानेर से, ये ध्यान रखोगे। और आप ध्यान रखना जो प्रिया मेघवाल है, ये जो प्रिया मेघवाल है, प्रिया मेघवाल मैंने यहां लिख दिया आपको प्रिया मेघवाल, ध्यान दो आप। प्रिया मेघवाल के लिए मैं एक दो क्वेश्चन आपके लिए बना देता हूं। प्रिया मेघवाल, आपसे पहला क्वेश्चन तो ये आएगा, प्रिया मेघवाल कहां की निवासी है? बीकानेर। ये तो मुख्य इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गया प्रिया मेघवाल। दूसरा, बॉडी बिल्डिंग में ये मिस राजस्थान रही है तीन बार। कितनी बार? तीन बार। तो बॉडी बिल्डिंग को लेकर ये राजस्थान की तीन बार, ध्यान रखना, तीन बार मिस राजस्थान रही है, तीन बार रही है ये बॉडी बिल्डिंग में मिस राजस्थान। तो अपन ये कह सकते हैं इससे आगे कोई नहीं है, मिस राजस्थान रही है तो इसका मतलब अपन ये कह सकते हैं ये फेमस रही है बॉडी बिल्डिंग में, इसने कीर्तिमान स्थापित कर लिया भाई। और कब कब रही है ये भी आप ध्यान रखोगे, 2018, 2019, 2020, ये तीन साल यानी तीन बार मिस राजस्थान का खिताब भी जीत चुकी है। तो तीन बार मिस राजस्थान रह चुकी है भाई। और प्रिया मेघवाल का संबंध आपसे पूछा जाए किस प्रतियोगिता से है, तो बॉडी बिल्डिंग, ठीक है, बॉडी बिल्डिंग, ये आप ध्यान रखोगे। और आपसे यह भी पूछा जाए राजस्थान में इसका संबंध किससे है, बीकानेर जिले से बिलोंग करती है प्रिया मेघवाल। ध्यान रहेगा ना सबको, सबको ध्यान रहेगा। नेक्स्ट देख लो, नेक्स्ट देख लो, पैंतालीसवीं जूनियर बालक, पैंतालीसवीं जूनियर बालक राष्ट्रीय हैंडबॉल, हैंडबॉल जानते हो आप, हैंडबॉल, हैंडबॉल टूर्नामेंट आयोजित किया गया है। तो जूनियर बालक राष्ट्रीय हैंडबॉल यानी नेशनल लेवल पर हैंडबॉल प्रतियोगिता आयोजित की गई है पैंतालीसवीं, जो राजस्थान के किस जिले में है, जो राजस्थान के कौन से जिले में आयोजित की गई है, मुद्दा ये है। बांसवाड़ा, जयपुर, उदयपुर, भीलवाड़ा। तो आपको ध्यान रखना है जूनियर बालक राष्ट्रीय हैंडबॉल जो टूर्नामेंट है वो राजस्थान में जो आयोजित किया गया है वो आयोजित किया गया है बांसवाड़ा में। कहां आयोजित किया गया है? बांसवाड़ा में। यह आप ध्यान रखोगे बांसवाड़ा में इस प्रतियोगिता में तीस टीमों ने भाग लिया, तीस टीम टीमों ने भाग लिया। अब हो चुका है ये, या लिख गया कि हो रहा है, तो अब ध्यान रखना तीस टीमों ने भाग लिया इस प्रतियोगिता में। लेकिन आयोजन कहां हो रहा है भाई, आयोजन कहां हो रहा है ये आप ध्यान रखो, आयोजन हो रहा है कहां, बांसवाड़ा में, ध्यान रखेंगे। तो ये आप ध्यान रखना पैंतालीसवीं ये जूनियर है यानी बच्चों की, यानी जूनियर, और ये बालक, और राष्ट्रीय नेशनल लेवल पर है, नेशनल लेवल पर ये हैंडबॉल की प्रतियोगिता जो बांसवाड़ा में आयोजित हुई है राजस्थान में। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या है मुद्दा, नेक्स्ट देखो क्वेश्चन पढ़ेंगे आप एक बार, क्वेश्चन देखेंगे सारे लोग, क्वेश्चन देखेंगे। हाल ही में किसका नाम हार्वर्ड वर्ल्ड रिकॉर्ड्स व इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स, यानी देखो आ, मैं कह सकता हूं हार्वर्ड वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में और इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में कौन सी महिला को शामिल किया गया, यानी किसको शामिल किया गया हाल ही में, किसका नाम जिसको बता सकते हैं हार्वर्ड वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में शामिल किया गया है। यहां आपको दिख रहा है पार्वती जांगिड़, पवन जांगिड़, पवन व्यास, नरपत सिंह राजपुरोहित। तो आप क्या करोगे, आप क्या करोगे, यहां जाएगा आंसर पार्वती जांगिड़, यहां आंसर क्या जाएगा, पार्वती जांगिड़। नेक्स्ट देखेंगे क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई अपना, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट देखो, हाल ही में, हाल ही में किस बैंक द्वारा, हाल ही में किस बैंक द्वारा राजस्थान में उद्यमियों, उद्यमियों यानी जो अपन कह सकते हैं, जो अपन कह सकते हैं जो रोजगार स्थापित करते हैं या कोई फैक्ट्री या कोई कंपनी चलाते हैं, उद्यमी जो रोजगार उपलब्ध करवाते हैं, उनके लिए ऑनलाइन प्रशिक्षण, ऑनलाइन प्रशिक्षण कार्यक्रम एम एस एम ई, यानी मैं कह सकता हूं रोजगार सलाहकार कार्यक्रम है ये एक टाइप का कि आपको रोजगार करना है तो उसके लिए सलाह के लिए आपको ये व्यवस्थाएं की गई कि आपको प्रेरित करना है, आपको रोजगार के लिए क्या चीजें करनी है। तो हाल ही में किस बैंक द्वारा राजस्थान में उद्यमियों के लिए ऑनलाइन प्रशिक्षण कार्यक्रम एम एस एम ई प्रेरणा आयोजित किया गया है? तो आपको ध्यान दो को छोटे जो कारीगर हैं, छोटे जो उद्योग धंधे वाले हैं, उनको सपोर्ट करने के लिए, उनकी सलाह के लिए, उन्हें मोटिवेट करने के लिए एमएसएमई यानी सलाहकार कार्यक्रम आयोजित किया गया है। तो उनकी मदद के लिए कौन सी बैंक आगे आई है, कौन सी बैंक आगे आई है? Punjab and Sind bank, Indian bank, Mardora Gramin bank, Bharatiya state bank. तो इसमें आंसर जाएगा अपना इंडियन बैंक। कौन सा जाएगा? Indian bank. ध्यान रखेंगे इंडियन बैंक जो है वो छोटे उद्यमियों के लिए ये कह सकते हैं रोजगार की व्यवस्था उपलब्ध करवाएगी, जिस एमएसएमई को कहते हैं रोजगार सलाहकार कार्यक्रम। ठीक है, इंडियन बैंक आपको मदद करेगी। नेक्स्ट अगर हम बात करें क्या है, देखो राज्य का बाईसवां, राज्य का बाईसवां निकटवर्ती कंजर्वेशन रिजर्व किससे घोषित किया गया? राज्य का बाईसवां निकटवर्ती कंजर्वेशन रिजर्व किससे घोषित किया गया? ये बड़ा शानदार क्वेश्चन है भाई, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। राज्य का बाईसवां निकटवर्ती कंजर्वेशन रिजर्व, कंजर्वेशन रिजर्व किससे घोषित किया गया है? तो हाल ही में जो किया गया, तो आपको आंसर दे रहा है, दे रखा सावा तराई बारा, वीरगास फुलिया खुर्द भीलवाड़ा, झालाना आमागढ़ रायपुर और एक है रामगढ़ कुंजी सुवासवाड़ा। तो इसका जो आंसर है वो रामगढ़ कुंजी सुवास है। इसका आंसर क्या जाएगा? रामगढ़ कुंजी, बिल्कुल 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 बिल्कुल। देखो रामगढ़ कुंजी सुभाष बारह, रामगढ़ कुंजी सुभाष, तो बाईसवां निकटवर्ती कंजर्वेशन रिजर्व राजस्थान में घोषित किया गया है रामगढ़ कुंजी सुभाष बारह को, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखो बहुधाम आश्रम, बहुधाम आश्रम, बहुधाम आश्रम के पीठा, पीठाधीश्वर यानी एक संत थे जो बहुधाम, बहुधाम नाम के एक आश्रम में वहां रहते थे, श्री रतिनाथ महाराज, रतिनाथ महाराज जिनका हाल ही में निधन हो गया। बहुधाम आश्रम बड़ा फेमस रहा है भाई, वहां के पीठासीन थे रतिनाथ महाराज जिनका हाल ही में निधन हो गया है। तो बहुधाम का संबंध राजस्थान की कौन सी जगह से है? बहुधाम का संबंध राजस्थान की कौन सी जगह से है? तो ये जोधपुर, बीकानेर, अलवर, सीकर। तो सीकर में एक जगह लक्ष्मणगढ़, सीकर में लक्ष्मणगढ़ नाम की जगह पर ये बहुधाम आश्रम है। तो इनका जो महाराज है रतिनाथ महाराज जी, इनका निधन हुआ है, लेकिन आपसे पूछा जाए इनकी मृत्यु हुई कहाँ है, तो इनकी मृत्यु हुई है भाई मुंबई में। कहाँ हुई है? इनकी मृत्यु हुई है मुंबई में, जो हाल ही में इनकी मृत्यु हुई है। लेकिन बहुधाम का आपको ध्यान रखना है, बहुधाम आश्रम का संबंध सीकर में कौन सी जगह से है? लक्ष्मणगढ़। सीकर में कौन सी जगह है? लक्ष्मणगढ़। ध्यान रहेगा ना सबको, ध्यान रहेगा। देख लेते हैं अपन नेक्स्ट।
अब देखो ये आज का सेशन है अपना, ये आपका आज का सेशन रहा भाई, आज का सेशन है। तो जिन लोगों ने CompAcademy का ऐप डाउनलोड नहीं किया वो ऐप डाउनलोड जरूर कर लें, और जिन लोगों ने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया वो टेलीग्राम ज्वाइन कर लें। और कोई भी समस्या के लिए कोई भी प्रॉब्लम है इससे रिलेटेड तो आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, इससे सॉल्व हो जाए, सॉल्यूशन हो जाए। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए अपना क्वेश्चन सेशन है। आप कमेंट करके बताएं कैसा रहा आज का सेशन, कैसी रही आज की क्लास, कमेंट करें। और बहुत ही शानदार क्वेश्चन, ये शुरुआत है, आने वाले टाइम में आपको बहुत ही शानदार क्वेश्चन आने वाले हैं, तो आप रेडी रहें और टाइम से क्लास से जुड़ना है, ठीक है। नेक्स्ट आपकी क्लास रहेगी स्टैटिक जीके की, तो रेडी रहें, तैयार रहें, नेक्स्ट क्लास अभी आपकी स्टार्ट होने वाली है। Thank you, धन्यवाद।